पृथ्वी पर दस सबसे अद्भुत घटनाएँ। प्रकृति बहुत सुंदर और अद्भुत है। इसके रंग निराले हैं। कभी कभी प्रकृति ऐसे दृश्यों, संयोगों या घटनाओं का निर्माण करती हैं जो हमें हैरत में डाल देते हैं और सोचने को मजबूर कर देते हैं कि क्या ये वास्तव में है या कोई सपना है। हम आपको प्रकृति द्वारा निर्मित कुछ ऐसे ही चुनिंदा दस घटनाक्रम बताने जा रहे हैं जो वाकई में हैरतअंगेज हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि ये दृश्य या घटनाएँ वास्तविक हैं और प्रकृति द्वारा ही सृजित यानी उत्पन्न हैं। एक अंटार्कटिका में खून का गिरना। अंटार्कटिका में टेलर ग्लेशियर के मुहाने से वेस्ट लेक बोनी में गिरने वाला पानी खून जैसा दिखता है। इस कलगी वाले नमकीन पानी में आयरन ऑक्साइड की अधिकता होने के कारण इस पानी का रंग खून जैसा दिखता है। ये जगह पूर्वी अंटार्कटिका के विक्टोरिया लैंड में स्थित मैकमुर्दो सूखी वैली की टेलर वैली में है। दो कैलुआ हवाई में नीलगिरी के इंद्रधनुषी पेड़। नीलगिरी का पेड़ काफी ऊंचा होता है जिसे सामान्यतः इंद्रधनुषी नीलगिरी का पेड़ भी कहा जाता है। यह नीलगिरी पेड़ों की एकमात्र ऐसी किस्म है जो केवल New Britain, New Guinea, Seram, Sulawesi और मीदनाओ में पाई जाती है। अद्वितीय बहुरंगी छाल इस पेड़ का विशिष्ट गुण है। इस पेड़ की बाहरी छाल के हिस्से हर साल अलग अलग समय पर निकलते रहते हैं, जिनके निकलने पर हरे रंग की चमकीली परत निकल आती है। इसके धीरे धीरे ये परत नीले, बैंगनी, नारंगी और फिर लाल रंग की परत में बदलती जाती है, जिससे पूरा पेड़ इंद्रधनुषी रंग में नजर आता है। तीन अरिजोन की लहर। अरिजोन की लहर, जिसको वेव ऑफ ओरिजिन के नाम से भी जाना जाता है, अमेरिका के उत्तरी हिस्से में परिया घाटी में स्थित है। ये जगह सिंदूरी चट्टानों से घिरी हुई है। इन चट्टानों को सिंदूर बलुआ पत्थर भी कहा जाता है। ये जगह फोटोग्राफरों और पर्यटकों की पसंदीदा जगह है। चार वाओं के झिलमिलाते किनारे। मालदीव समुद्र के किनारों पर कांटों की रोशनी के जगमगाने का दृश्य मालदीव में देखने को मिलता है। चमकती हुई नीली लहरें, जैविक रोशनी असल समुद्री जीवों द्वारा पैदा की जाती है। इस दृश्य से यह जगह धरती पर स्वर्ग सी लगती है। रात को ये जगह दुनिया की सबसे रोमांटिक जगह लगती है। पांच मॉस्को के ऊपर प्रकाश के स्तंभों का बनना। ये दृश्य तब बनता है जब आकाश में बर्फ के क्रिस्टलों पर रोशनी पड़ती है। ये रोशनी सूरज, चंद्रमा और कहीं से भी आ सकती है। बर्फ के क्रिस्टलों पर जब रोशनी पड़ती है तब ये क्रिस्टल आकाश में अलग दो कलाकृतियां बनाते हैं। छह बोलीविया की चिंतनशील साल्ट यह एक हैरान कर देने वाला दृश्य है, जिसमें आकाश और धरती मिलकर एक अद्भुत दृश्य बनाते हैं। सलार दे ऊनी दुनिया की सबसे बड़ी नमक वाली सपाट जगह है। ये जगह पानी से नहीं, पूरी तरह से नमक से ढकी हुई है। ये जगह आकाश के लिए शीशे का काम करती है। सात मेक्सिको में भूमिगत प्राकृतिक फव्वारा। मेक्सिको में ऐसे दृश्य देखने को मिलते हैं जिन पर विश्वास करना बहुत कठिन है। ये भूमिगत प्राकृतिक स्प्रिंग यानी फव्वारा भी उन जगहों में से एक है। इनको सेनोत भी कहा जाता है। यह एक कुदरती गड्ढा होता है जो चूना पत्थर के नीचे गिरने से बनता है। आठ ज्वालामुखी का में बिजली और गर्जना। ज्वालामुखी के भयंकर तूफान को वोल्कानिक रोशनी भी कहा जाता है। ये तूफान असल में ज्वालामुखी के बादल होते हैं जो बहुत भयंकर बिजली पैदा करते हैं। विज्ञानियों का मानना है कि यह रोशनी तब पैदा होती है जब ज्वालामुखी में पत्थर के टुकड़े, उसकी राख आपस में टकराते हैं। नौ पाकिस्तान में भूत जैसे दिखाई देने वाले पेड़। पाकिस्तान में जब बाढ़ आई थी तो लाखों की तादाद में मकड़ियां बाढ़ के पानी से बचने के लिए इन पेड़ों पर चढ़ गई और इन पेड़ों पर जाल बिछा दिए, क्योंकि बाढ़ का पानी काफी समय तक रहा, इसलिए इन मकड़ियों ने पूरे पेड़ों पर ही अपने जाल बिछा दिए। अब ये पेड़ भूतों की तरह दिखते हैं। दस केदली झील में पानी के नीचे वन। ये धन से हुए और पानी के भीतर जंगल केंदली झील का हिस्सा है। ये जंगल 400 मीटर तक फैले हुए हैं। ये जगह अलमाती से एक सौ उनतीस किलोमीटर दूर है। ये झील भूस्खलन से बनी हुई है जो कि 1911 में भूकंप के कारण हुआ था। ये बहुत ही खूबसूरत और आनंदमय जगह है।